Hello champions, welcome back to LETS Score100। दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा कि ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट एंड इंफॉर्मेशन है, जिसको जानने के बाद आपका ढेर सारा प्रीशियस टाइम एंड एफर्ट जरूर बचेगा, जिसको आप अपने मैथ्स की प्रैक्टिस के लिए कर सकते हो, या आप साइंस के डायग्राम्स, अ, प्रैक्टिस कर सकते हो, या फिर आप एसएसटी में आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कर सकते हो, राइट। तो आइए देखते हैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन क्या है जो आप लोगों के लिए काफी यूजफुल है। आपका केवल पांच मिनट चाहिए। अगर आप पांच मिनट देंगे तो आपका ढेर सारा प्रीशियस टाइम एंड एफर्ट बचेगा CBSE BOARD EXAMS 2024 की प्रिपरेशन के लिए। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि एसएसटी में जो हमारा मैप बेस्ड क्वेश्चन आता है, geography में, अ, बेसिकली geography में थ्री मार्क्स का मैप आता है और history में टू मार्क्स का। और लोग, और आप लोग ये भी जानते हैं कि जो geography का मैप, जो बेसिकली जो history का मैप होता है, उसमें केवल एट पॉइंट्स हमें तैयार करने हैं और एट पॉइंट्स हम तैयार करके टू मार्क्स मिल जाते हैं, राइट। अगर मैं आपसे बोलूं कि इसी तरीके की एक और बहुत, बहुत अच्छी ट्रिक और इंफॉर्मेशन या एनालिसिस है जिसमें geography में भी इस तरह का हम कुछ यूज कर सकते हैं और पूरा चैप्टर हमें नहीं पढ़ना पड़ेगा और फुल मार्क्स मिल जाएंगे, यानी geography के थ्री मार्क्स आप पा सकते हैं बिना geography के पूरे सेवन चैप्टर्स, बेसिकली सेवन है, बट आप लोग जानते हैं कि जो हमारा फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ है उसमें मैप आएगा ही नहीं, है ना। तो केवल सिक्स, केवल सिक्स चैप्टर्स, लेकिन उसमें भी आपको पूरा सिक्स नहीं पढ़ना है, है ना। तो चलिए देखते हैं थोड़ा सा, फिर हम लोग, आ, जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उसको, आ, शेयर करते हैं। देखिए, आप लोग जानते हैं, ये देखिए क्लास टेंथ का लिस्ट ऑफ, लिस्ट ऑफ मैप्स हो गया। आप लोग जानते हैं कि अपना जो history है, है ना, history में केवल एक चैप्टर रहा है, आ रहा है नेशनलिज्म इन इंडिया, राइट। और उसमें थ्री अपने थ्री सत्याग्रह हो गए, थ्री कांग्रेस के इंपॉर्टेंट सेशंस हो गए, उसके बाद दांडी हो गया और जलियांवाला बाग हो गया, राइट। इसी तरह की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन geography में मैप बेस्ड क्वेश्चन के लिए मैं शेयर करने वाला हूं, इसलिए आप पांच मिनट जरूर दीजिए, क्योंकि ये पांच मिनट आपकी काफी इंपॉर्टेंट, you know, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलिए देखते हैं, ये रहा हमारा geography का मैप, राइट। आप लोग जानते हैं कि geography में वीडियो के अंत तक बने रहिए, फिर से बता रहा हूं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। केवल पांच मिनट दीजिए, पांच मिनट में बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए शेयर करूंगा, राइट। अब देखिए, ये हमारा geography. Geography में हमारा जो पहला चैप्टर है रिसोर्स और डेवलपमेंट, इसमें आएगा हमारा मेजर सॉइल टाइप्स। ध्यान से सुनते चलिए।
दूसरे चैप्टर से map work आएगा ही नहीं फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ से। तीसरा चैप्टर है हमारा वाटर रिसोर्सेज, जिसमें मेजर डैम्स जो जिसको लोकेट करना बहुत ही आसान है। उसके बाद जो हमारा चौथा चैप्टर है वो है हमारा एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में आपका major areas rice and wheat, और उसके बाद हमें देखना है कि जो मेजर प्रोड्यूसर स्टेट्स हैं, शुगर केन हो गया, टी हो गया, कॉफी हो गया, कॉटन एंड जूट हो गया, राइट। उसके बाद जो हमारा अगला चैप्टर है पांचवा chapter minerals and energy resources में हमें आयरन और माइंस करने हैं, कोल माइंस करने हैं। प्लीज ध्यान से सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ऑयल फील्ड्स करने वाले हैं, thermal and nuclear power plants पढ़ने वाले हैं। Now let's move to the next slide. Next slide में हम GEOGRAPHY में क्या करना है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो हमारा सिक्स चैप्टर है, सिक्स चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है मैप में, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज पढ़ना है, आयरन एंड स्टील प्लांट्स पढ़ने हैं, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स पढ़ने हैं, राइट। और ये अपना जो सेवंथ चैप्टर है GEOGRAPHY का, life lines of national economy, आप लोग जानते हैं इसमें से केवल map work ही आएगा, राइट। और इस चैप्टर में map work में क्या है, मेजर सी पोर्ट्स हैं और इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं। अब आप कहेंगे सर आप कौन सी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करना चाह रहे हो, उसे शेयर तो करिए। So here is the important information, let's move to the next slide. देखिए दोस्तों, GEOGRAPHY में अपने ये टोटल सेवन चैप्टर्स हैं, राइट। लेकिन जो map work आ रहा है वो केवल सिक्स चैप्टर्स से आएगा। इस वाले चैप्टर से, सेकेंड चैप्टर से हमारा map work नहीं आ रहा। अब कितने चैप्टर बचे, सिक्स, राइट। अगर मैं कहूं कि इस इन सिक्स के सिक्स चैप्टर्स का आपको नहीं पढ़ना है, आपको पूरे के पूरे थ्री मार्क्स मिल जाएंगे केवल फोर चैप्टर्स पढ़ करके। यस, यो कौन कौन से फोर चैप्टर्स हैं, आइए देखते हैं। हमारे फोर चैप्टर्स हैं ये। पहला हमें क्या पढ़ना है, वाटर रिसोर्सेज के मैप करना है। दूसरा हमें मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज के करने हैं। चौथा मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के, और बेसिकली चौथा नहीं, केवल चार, केवल चार के मैप करने हैं। वाटर रिसोर्सेज के मेजर डैम्स करने हैं, मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज करने हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज करने हैं, life lines of national economy करना है। यानी आप एग्रीकल्चर को बिल्कुल छोड़ दीजिए, रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट को बिल्कुल छोड़ दीजिए, यानी आप केवल चार चैप्टर करिए। और कौन कौन से छोड़ने हैं, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, आप रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट को छोड़ दीजिए। एक बार मैं क्लीन कर देता हूं। आपको रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट बिल्कुल नहीं करना है, आपको एग्रीकल्चर बिल्कुल नहीं करना है। मैप की बात कर रहा हूं, map work में आप agriculture and resources and development को बिल्कुल छोड़ दीजिए। केवल चार चैप्टर, ये चार चैप्टर जो हमारे हैं जिनको मैं सर्कल कर रहा हूं, इनको, इनको खूब अच्छे से तैयार कर लीजिए। नहीं करना है।
ये नहीं करना है, जो सर्कल कर रहा हूं वही करना है, ये तो आ ही नहीं रहा है, राइट। कौन कौन से करने हैं जो circle, circled ones, third, fifth, sixth and seventh, केवल ये चार चैप्टर कर लीजिए। अब आप कहोगे सर आपको कैसे पता, हम इतना बड़ा रिस्क कैसे ले लें? ट्रस्ट मी, मैंने पिछले टेन इयर्स के क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस करी है और मैं आपको बोलूंगा कि आप भी, क्योंकि आप लोग आजकल काफ़ी बिजी चल रहे हैं, आपका प्री बोर्ड का एग्जाम चल रहा है एंड थोड़ा सा ज़्यादा प्रेशर होता है हर चीज़ को पढ़ने का करने का। ये एनालिसिस मैंने आपके लिए कर दी है, बट फिर भी आप एक कॉन्फिडेंस आपको आएगा कि यार मैं भी एक बार देख लेता हूं, आपको तसल्ली मिलेगी बेसिकली। तो आप 23, 22 और 2021 में तो बोर्ड का पेपर हुआ ही नहीं था, राइट, 2020 में हुआ था, है ना। तो आप एक बार जरूर दो मिनट का टाइम निकाल के देखें, आपको डेफिनेटली कॉन्फिडेंस आएगा। और आपको अगर आपको कहीं इस इन दोनों चैप्टर से, यानी चैप्टर वन एंड चैप्टर फोर से अगर कहीं मैप बेस्ड क्वेश्चन मिलता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि सर आपने हमें गलत इन्फॉर्मेशन दी। बट ट्रस्ट मी, आजकल हमारे देश में मोदी जी की गारंटी चल रही है, ये मोदी जी की गारंटी से भी बड़ी गारंटी दे रहा हूं कि आपको अपना टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, केवल ये चार चैप्टर तैयार कर लीजिए जो सर्कल्ड हैं। दोस्तों इस तरह की वीडियोज मैं बनाता रहता हूं एंड आई होप ये आज की जो वीडियो है आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर आपको लगता है ये वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन दी गई आपके लिए यूजफुल है तो please subscribe let's score hundred and video को लाइक करना मत भूलिए, शायद सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for subscribing let's score hundred. मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ जल्दी ही। Till then keep learning, keep scoring full marks. Thank you so much.